नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका दोस्त नितिन कुमार। स्वागत करता हूं अपने इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Design Bullz. इस चैनल में हम लोग बात करते हैं एग्जीबिशन से रिलेटेड टॉपिक्स के बारे में। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। आज का जो टॉपिक है जिस पे मैं बात करने वाला हूं वो टॉपिक है कि हम लोग किस तरीके से इस जो प्राइस वॉर चल रहा है मार्केट के अंदर, इससे कैसे बाहर आ सकते हैं और अपने बिजनेस को अच्छा बिजनेस करके, क्वालिटी बिजनेस करके कैसे ग्रो कर सकते हैं और अपने बिजनेस के लिए अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं, ज़्यादा देर ना करते हुए मैं अपना छोटा सा इंट्रोडक्शन दे दूं। मुझे इस Exhibition Industry में काम करते हुए टोटल पंद्रह साल से ज़्यादा का समय हो चुका है और आज के डेट में जो मैं काम कर रहा हूं इंडस्ट्री के लिए एक अच्छी सर्विस लॉन्च करने की कोशिश कर रहा हूं, जो हमारे जो एजेंसी हैं जो डिज़ाइनर्स को नहीं अफोर्ड कर पा रहे हैं या फिर इस टाइम में भी वो डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि मुझे डिज़ाइनर रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए, तो उनके लिए मैंने एक सर्विस लॉन्च की है जो कि आप इस ऊपर मेरी दी गई Website पे जाके देख सकते हैं, जहां पे आपको Freelance डिजाइनिंग की सर्विस दी जाती है। दोस्तों, जब हम लोग एग्जीबिशन स्टॉल मैनेजमेंट की बात करते हैं तो इस बिजनेस के टोटल चार पिलर्स हैं। पहला आता है एजेंसी या marketing, दूसरा आता है सेल्स और तीसरा आता है अपना डिजाइनिंग और चौथा आता है फैब्रिकेशन। ये सीक्वेंस अपने हिसाब से हर किसी के लिए ऊपर नीचे हो सकता है, अपनी सहूलियत के हिसाब से आप कर सकते हैं। और एक्चुअल में देखा जाए तो जो जो कॉस्टिंग को लेके थोड़ा ऊपर नीचे चल रहा है, जो लोएस्ट प्राइस पे काम करने का कंपटीशन चल रहा है, ये इन चारों के बीच ही चल रहा है। अब ये देखा जाए तो प्रोफेशनली इनका एक्चुअल में प्रोफेशन चारों का अलग अलग है, अगर ये अपनी जॉब को मैनेज करें तो, बट किसी वजह से ये आपस में एक दूसरे के कॉम्पिटिटर बने बैठे हैं। तो चलिए इसको हम लोग नहीं डिस्कस करते, क्योंकि ये कंपटीशन तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ इसी इंडस्ट्री के साथ है, ये हर इंडस्ट्री में है, तो इसको आप अवॉइड नहीं कर सकते। अब हमें करना क्या है कि हमें अगर क्वालिटी बिजनेस करना है, देखिए दो तरीके का बिजनेस है, एक क्वालिटी बिजनेस एक क्वांटिटी बिजनेस। तो जो ये वॉर चलती है, जब प्राइस वॉर होती है, तो इस प्राइस वॉर में बहुत ही मिनिमम टू मिनिमम प्रॉफिट पे काम किया जाता है, जिसके लिए देखिए हर एक का अपना एक पर्टिकुलर खर्चा तो है जो कि एक एक पर्टिकुलर पोर्शन है, उसको का पूरा करने के लिए इन्हें क्वांटिटी बिजनेस करना पड़ेगा। और जब भी क्वांटिटी में बिजनेस होता है तो क्वालिटी कस्टमर को नहीं मिल पाती, और ये चीज़ कस्टमर भी अच्छी तरह समझता है कि जब इतना लोएस्ट प्राइस पे काम हो रहा है तो ऑब्वियस है वो क्वांटिटी पे बिजनेस होगा और कहीं ना कहीं क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज होगी। तो हमें सिर्फ क्वालिटी पसंद कस्टमर ही अपने लिए खोजने हैं, जिनको मार्केट से जिनकी एक्सपेक्टेशन क्वालिटी की है, जो कि अपने बिजनेस को वहां जाके स्पॉइल नहीं करना चाहते हैं। जब हम लोग अपने कस्टमर को एक कोटेशन देते हैं तो कस्टमर सीधे ही हमसे एक सवाल करता है या सीधे ही हमसे एक बात कहता है कि सर आपने जो कोटेशन दिया है, मेरे पास डेली 10 से 15 फ़ोन या शायद 50 फ़ोन आते हैं जो कि मुझसे रोज़ ये कहते हैं कि जी हम तो आपका काम इतना रुपए में कर देंगे। तो आपको ये सुन करके बिल्कुल सरप्राइज नहीं होना और कहीं भी आपको उनके साथ इस चीज़ में नहीं उलझना कि सर हम तो ऐसी क्वालिटी देते हैं या तो हम वैसी क्वालिटी देते हैं, नहीं, बिल्कुल मत उलझो। आपको यहाँ से ये बताना है उसको कि कैसे आप एक डिफरेंट चीज उनको देते हैं, उनके जो बिजनेस है उनके एक्सपेक्टेशन में क्या आप एड ऑन करते हैं, ये चीज आपको उसको बतानी है। जो आपका experience है वो आपको वहां पे शोकेस करना है। यहां पे आप क्या शोकेस कर सकते हैं कि सर जो प्राइस वॉर है मैं उसकी बात नहीं कर रहा, दो ही तरह के बिजनेस होते हैं, एक क्वालिटी बिजनेस एक क्वांटिटी बिजनेस। जो लोग कम प्राइस में काम कर रहे हैं वो क्वांटिटी बिजनेस कर रहे हैं, ठीक है, उसमें आपको कभी भी एक क्वालिटी नहीं मिल पाती और कहीं ना कहीं आपके एग्जीबिशन स्टॉल के साथ क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइज होता है, सर्विस में कॉम्प्रोमाइज होता है। तो अगर आप इतना पैसा खर्चा करके आ रहे हैं तो क्या आप ये चीज चाहेंगे कि आप 10 20 50 हजार रुपए के लिए अपना पूरा इन्वेस्टेड मनी को आप एक स्टेक पे रख दें? हम जो आपको शायद थोड़े महंगे प्राइस पे सर्विस दे रहे हैं, ठीक है, बट हमारी सर्विस में क्या डिफरेंस है ये बताता हूं। हम लोग जब आपका काम करेंगे तो हम सिर्फ आपको एक स्टॉल नहीं दे रहे हैं, हम आपको एक बिजनेस experience भी देंगे और कहीं ना कहीं कोशिश करेंगे कि जिस आप मोटिव से वहां आ रहे हैं अपने बिजनेस को ग्रो करने के लिए, हम कहीं ना कहीं उसमें कुछ हेल्प कर पाएं कि जिससे कि आपके बिजनेस को वहां से बढ़ने की चांसेस हो। अब आप उसमें क्या-क्या चीजें ऐड कर सकते हैं इसको मैं बताता हूं। पहली चीज, आप उनकी एग्जीबिशन के लिए pre and post marketing, exhibition से पहले और एग्जीबिशन के बाद की marketing. एग्जीबिशन से पहले आप उनको 10 दिन का एक डिजिटल marketing का बजट दे सकते हैं, बहुत ज्यादा नहीं, सिर्फ आपका जो खर्च बजट देने का मतलब ये नहीं बजट उनको पैसा बताना, ना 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 ना, आपको सिर्फ सर्विस बतानी है कि ये मैं दूंगा। सर्विस में क्या हो सकता है कि आप उनके लिए फेसबुक और इंस्टाग्राम कैंपेन चला दें 10 दिन का, बहुत ही नॉमिनल सी कॉस्ट पे, ज़्यादा से ज़्यादा दो सौ रुपये पर डे के बजट में आप इंस्टाग्राम और उनका फेसबुक कैंपेन चला सकते हैं 10 दिन का। प्लस जब एग्जीबिशन खत्म हो जाती है तो उसके लिए 3 दिन का या 4 दिन का और कैंपेन चला दें। टोटल 15 दिन का बजट मान लो आप कि 15 दिन का आप टोटल कैंपेन चला दें, 10 दिन पहले, 3 दिन एग्जीबिशन के दौरान और 2 दिन 3 दिन उसके बाद, तो 15 दिन का आप अपने हिसाब से एक कैंपेन चला दें, ठीक है, जिसका दो सौ रुपये का बजट रख के आपका तीन हजार रुपये खर्चा होने वाला है। दूसरा, जब आपका डिजाइन जो भी फाइनल होता है उस डिजाइन के हिसाब से उनके लिए एक इनविटेशन डिजाइन करके दीजिए, उसको 100 या 50 जो भी आपका बजट अलाउ करे उतनी एक हार्ड कॉपीज ऑफ इनविटेशन दीजिए। साथ में उनको उसी इनविटेशन का एक ईडीएम बनाइए। ईडीएम क्या होता है कि जो एक ईमेलर होता है सॉफ्ट कॉपी में, कि वो अपने ईमेलर में उसको प्रॉपर जैसी किसी के पास भेजे तो वो ईमेल में खुले तो सीधा फ्रंट पेज उसका इनविटेशन का ही खुले। उसमें छोटा छोटा नीचे आप मेंशन कर सकते हैं कि this project designed and fabricated and managed by आपकी कंपनी का नाम। अभी मैं अपना कंपनी का नाम लिख देता हूँ Design Bullz. <laughs> तो आपने ये लिख देना है जिससे कि आपकी marketing भी बढ़ती है। और इसमें आप एक काम और कीजिए कि उसको 2000 या 5000 ईमेल का एक पैकेज भी इसमें इंक्लूड कर दीजिए कि इतनी ईमेल्स शूट की जाएंगी। तो ये भी आपने कर दिया उसके अंदर। इससे क्या होगा, इसको एक बिजनेस का बूस्ट मिलेगा। अब आपने क्या समझाना है, ठीक है, डिज़ाइन उनको अब बाद में देना है, पहले नहीं देना है। जैसे सब लोग करते हैं कि डिज़ाइन दे दिया, डिज़ाइन दे दिया, नहीं। ठीक है, अब आपको समझाना है कि सर मैं जो डिज़ाइन आपको दूंगा, इस डिज़ाइन में खास क्या रहेगा, इस डिज़ाइन में खास ये रहेगा, देखिए ये डिज़ाइन ब्यूटीफुल होगा या नहीं होगा वो डिफरेंट कंसर्न है, बट ये डिज़ाइन प्रोफेशनल ज़रूर होगा। इस डिज़ाइन जब हम लोग बनाएंगे तो इस डिज़ाइन को इस हिसाब से बनाएंगे जो आपका यूएसपी है, जो भी आपकी सर्विस या फिर जो प्रोडक्ट यूएसपी है वो हाईलाइटेड रहे। कस्टमर जैसे आपके स्टॉल के पास से गुजरता है या पास में आता है तो उसको सीधे ही वो आपकी सर्विस या फिर आपका प्रोडक्ट अट्रैक्ट करे और उसके बारे में वो और भी जानना चाहे। और साथ में ही इतना वेलकमिंग स्टॉल होगा कि कोई भी मतलब कस्टमर जा रहा है तो उसका मन करेगा कि उस स्टॉल में आए। अगर सर हमारी डिज़ाइनिंग से आपके स्टॉल के अंदर फुटफॉल में अगर 10% का भी फर्क पड़ता है तो आप ये काउंट कीजिए कि आप जो टोटल खर्चा करके आ रहे हैं कि उसमें बिना ज़्यादा खर्चा किए आपका 10% का आपका बिजनेस में इजाफा, एक तरीके से फुटफॉल का इजाफा। और जितना ज़्यादा फुटफॉल आएगा आपके स्टॉल पर उतने ही ज़्यादा चांसेस हैं कि आपके सेल्स या जिस भी आप मोटिव से आए हैं वो कहीं ना कहीं बढ़े, प्लस हो। तो ये आपके चांसेस हैं। तो मैं सिर्फ आपको एक stall is one of the service which I am giving you, but actual में मैं आपको एक business experience देना चाहता हूं। जिस मोटिव से आप आ रहे हैं उसमें मैं क्या एड ऑन कर सकता हूं। ये दे दिया आपने। एक तरफ डिजिटल marketing हो गई, दूसरी तरफ इस हिसाब का डिजाइन हो गया कि जो उसके जिस मोटिव से आ रहा है उसको हेल्प करेगा, उसको उसके बिजनेस को बूस्ट करने में, कि ये दोनों ही चीजें उसको बिजनेस के लिए हो गई। अब आपका नेक्स्ट क्या रहेगा कि जिस दिन एग्जीबिशन की ओपनिंग होती है, ओपनिंग वाले दिन आपने कस्टमर से पहले पहुंचना है, वहां पे बढ़िया सा स्टॉल पे रिबन लगवा देना है कि एक प्लेट जो भी होती है वेलकमिंग प्लेट में एक रिबन काटने की सीजर के, तो उसका इंतजाम रखना है। साथ में एक बुके के फूलों का बुके बढ़िया सा के welcome करने के लिए अपने साथ रखना है, ठीक है। और उसका बढ़िया से welcome कीजिए और मोबाइल से हो सके तो फोटोग्राफी करवाइए उस टाइम पे कस्टमर के साथ, ठीक है, उनका इनॉग्रेशन करते हुए, और वो भी उनके Facebook Page पे आप डालिए, उसको भी प्रमोट करवाइए, ठीक है। और साथ में जब वो अपने स्टॉल पे जाता है तो उस जहाँ पे वो बैठना बैठने की सीट होती है वहाँ पे पहले ही कुछ मिठाई का छोटा सा बाउल में मिठाई और कुछ हो सके तो ड्राई फ्रूट्स, एक बढ़िया सी मतलब कुछ ड्रिंक्स, मतलब कोल्ड ड्रिंक्स एक गिलास के अंदर, क्या है कुछ आठ दस कोल्ड ड्रिंक्स का इंतजाम करके रखिए आप तो गिलास में सर्व करने के लिए। उस पर्टिकुलर टाइम के लिए आप चाहें तो एक वेटर को हायर कर सकते हैं अपने लिए, या फिर अगर ऑफिस का स्टाफ हो आपका तो उसके साथ ये चीज़ें करा सकते हैं। बट हाँ, वेल ड्रेस्ड अप सारी चीज़ें होनी चाहिए, बहुत ही मतलब एक प्लीजिंग एटमोसफेयर होना चाहिए, वेलकमिंग एटमोसफेयर होना चाहिए, मतलब अच्छा लगे क्लाइंट को आते ही। तो इस, इससे क्या होता है कि अगर आपकी कुछ कमी पेशगी रह भी गई है तो वो कहीं ना कहीं मतलब कवर अप हो जाती है। तो ये आपने करना है। अगर आपका काम थोड़ा बहुत कमी भी रह गई है आपके काम के अंदर, तब भी आपने उसको ये सर्विस देनी है। हो सकता है कि आपको ये सर्विस देने के बाद आ, आ, मतलब देने से पहले क्लाइंट का माइंड मेकअप हो कि उसको आपका कुछ अमाउंट सर्विस खराब होने की वजह से कट करना है, तो हो सकता है कि वो अमाउंट कम कट हो, या हो सकता है ना भी कट हो, या हो सकता है कट हो भी गया। मान के चलते हैं कि जो उसने माइंड मेकअप कर लिया वो उसने करना ही करना है, वो कर भी दिया, बट आपका जो आपने ये सब किया आपको ये हेल्प करेगा इस क्लाइंट को रिटेन करने में फ्यूचर के लिए, ठीक है। और जब फ्यूचर में वो इस चीज को दोबारा से कॉल करेगा तो वो आपको बोलेगा यार नितिन चल पिछली बार जो हुआ था सो हुआ था, इस बार मेरा काम तो बढ़िया करके दियो, मैं तेरे को ही मौका दे रहा हूँ, ठीक है। अब आपको पता है वो मौका दे रहा है क्यों, क्योंकि आपने कहीं ना कहीं उसको एक एक्सपीरियंस दिया था। अब ये छोटी छोटी चीजें करके मैं आपको सच बताऊं कि मैं अभी तक जो है कि अपने सेवेंटी परसेंट क्लाइंट्स रिटेन कर पा रहा हूँ। जो मेरे क्लाइंट्स हैं उसमें से सत्तर से पचहत्तर परसेंट की जो अकाउंटिंग है मेरे पुराने क्लाइंट्स हैं जो चले आ रहे हैं, जो कि मेरी बैकबोन है। तो यही चीज़ें कुछ कुछ नई नई इनोवेटिव चीज़ें अप्लाई करके आप एक मार्केट से अलग बना सकते हैं। अच्छा, अब आपके माइंड में कहीं ऐसा तो नहीं आया कि आपने क्या किया कि यार ये तो यार नितिन ने ये चीज़ें बताई, इससे तो एक्स्ट्रा खर्चा हो जाएगा। भैया आप एक्स्ट्रा खर्चा कर रहे हो, एक्स्ट्रा सर्विस दे रहे हो, तो ये आप अपनी पॉकेट से नहीं दे रहे हो। ये आप जब कस्टमर को ये सब चीज़ें जब एड ऑन करते हो ना, तो उसके बाद कस्टमर से आप इसका अलग अमाउंट चार्ज कर सकते हो। आपको ये बताना नहीं है मैं ये सब चीज़ें दे रहा हूं आपको, आपको इतनी डिटेल में नहीं बताना जितना डिटेल में मैं बता रहा हूं आपको। हाइड एंड सीक भी होता है, आप उसको ये बता सकते हो कि जी मैं आपको marketing बूस्ट के लिए एक डिजिटल marketing का एक पूरा इसमें बजट भी है कि मतलब प्री एग्जीबिशन marketing होगी, जिससे कि आपका अवेयरनेस बढ़ेगी आपके एग्जीबिशन स्टॉल की कि आप दिल्ली में आ रहे हैं या कहीं भी बेंगलोर आ रहे हैं तो वहाँ पे एग्जीबिशन लगाने जा रहे हैं, तो उस की marketing होगी। तो पहले से ही आपके जो कस्टमर प्रोस्पेक्ट्स होंगे उनको पता रहेगा कि आप आ रहे हैं और आप किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट को लेके आ रहे हैं तो वो उसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन होगी कि उसकी और जानकारी, क्यूरियोसिटी बढ़ाने के लिए, तो आपका फुटफॉल बढ़ेगा इससे। तो आपके पास शायद उस एग्जीबिशन के दौरान वो आपके पास फ़ोन करें कि अगर वो नहीं आ पाए तो वो आपसे फ़ोन करके आपके प्रोडक्ट के बारे में पूछ सकते हैं या सर्विस के बारे में पूछ सकते हैं। तो ये सब चीज़ें हो सकती हैं। और आपके जो स्टॉल की इमेज रहेगी तो उससे आइडेंटिटिकल बन जाएगा कि जी ये आइडेंटिटी है, वहाँ पे आएंगे तो वो आपको इजीली पहचान सकेंगे, क्योंकि बहुत सारे स्टॉल होते हैं, कौन सा स्टॉल कहाँ पे, तो वो उनको एक आइडेंटिटी बन जाएगी। तो ये एक marketing की सर्विस आपने ऐड ऑन कर दी, साथ में उसको एक प्लीजिंग एटमॉस्फेयर दे दिया, एट द वेलकमिंग एटमॉस्फेयर दे दिया कि अपने कस्टमर को आपने कि जब वो आया तो आपने उसको एक बढ़िया सी सर्विस दे दी। कि अब एक चीज एक चीज मैं बताना भूल गया, वो ऐड करता हूँ कि आपने उसके लिए एक एग्जीबिशन स्टार्टर किट भी देनी है। एग्जीबिशन स्टार्टर किट क्या होती है आपको पता है कि फिर भी मैं डिटेल में बता देता हूँ कि एक कार्ड बाउल, एक विजिटर कार्ड बुक, दो पेन, बहुत महंगे से नहीं, दस पंद्रह रुपए वाले पेन दो, एक कैंडी बाउल आपने ये देना है कि एक बढ़िया सा उसको एक ट्राउजर पैकेजिंग करा के, मतलब एक ट्रे में लगा के सब चीज़ें बढ़िया से सजा के, एक उस पर पन्नी लगा के, रिबन बांध के और साथ में अपनी कंपनी का लोगो लगा के वेलकम यू एट स्टॉल, ये आपने उसके लिए देना है। साथ में एक टेबल बुके का भी अरेंजमेंट करना है। तो दो बुके हो गए, एक आपने टेबल पे देना है रिसेप्शन टेबल पे, दूसरा आपने जो क्लाइंट को प्रेजेंट करना है। तो ये कुछ चीज़ें जब आप एड ऑन करते हैं ना, तो ये आपके बिजनेस के लिए फायदेमंद रहती है। पहला, आपके क्लाइंट को रिटेन करेगी, दूसरा आपको बाकी लोगों से अलग करती है कि आपके कंपटीशन से आपको अलग करती है कि आपके प्रोफेशनलिज्म में क्या चीज़ें हैं। बाकी चीज़ें आप अपने हिसाब से कुछ प्लस माइनस कर सकते हैं, जैसा क्लाइंट का बजट हो, क्लाइंट अच्छा बजट दे रहा है तो उसको और भी ज़्यादा सर्विसेज इंक्लूड कर सकते हैं। वो आपके marketing टेक्निक के ऊपर है कि आप क्या उसको एड ऑन कर सकते हैं। तो आई होप कि आपको ये video पसंद आया होगा। अगर video पसंद आया है तो video को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। भैया इतना प्रोफेशनल तो हूँ नहीं मैं, तो चलो जैसी भी video बन रही है पसंद करते रहना। आपका बहुत प्यार मिला था मेरी पिछली video पे, आशा करता हूँ इस video को भी आप भरपूर प्यार देंगे। Thank you so much, have a nice day.